हमको यह नहीं समय रहा है यह विशय उठ कहां से रहा है कि हनुमान चलिशा का प्रयोग तो यह भेध है तो यह आपके मन में कुछ विकार है तो हम नहीं समझती कि हनुमान चलिशा का प्रयोग यह जो भी हो रहा है ऐसे होना चाहिए प्रश्न आमी विचारला डॉक्टर विश्वंबर नात मिश्राना संत तुलसिदासानी वाराना सिच स्थापन के लिला संकट मोचन मंदिर संस्थेचे ते महनता है अब देखिए हम गोश्वामी जी कही रचना का एक पाड बताने आप जो करें क्या गोश्वामी जी मुसल्मानों खिलाफ थे तो गोश्वामी जी थो थोड़ो आउट्स्पोकेन थे और वह बहुत केर नहीं करते थे अपने राम भक्ती में उनको जो अंदर से उनको अच्छा लगता तो वह बातों को कहते अब जैसे जादपात की बात है तो काईक हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है और मैं तो र अगवार लांपती जो समर्बन तो वह दर्शाता है तो हम एक पद गोश्वामी जी का आपको बताते हैं जैसे है कि उसमें कंप्लिमेंटरी शब्दों का उन्होंनों प्रेव किया और आप ये ध्यान दीजिएगा कि हनुमान चलीसा का जो काल रहा है वह मुगल काल रहा है और मुगलों ने क्या क्या वह सब को पता है तो उनको भी एक बार दरवार में जवर्जस्ती बुलाए गया था सब हुआ लेकिन उनका सब प्रतिभा देखके अकबर भी उनसे बड़ा प्रसंद हुआ तो उनसे एक संबन अच्छा वो रखते थे अचा उस समय जो उनको इत अच्छा जी करा कि तुम्हारे दवाओं में अपनी बात तो मैं नहीं बदलूँगा तो वो इस पद में देखे एक दम साफ साफ रिफलेक्ट होता है कि अगर खाने को नहीं दोगे तो मैं भीक मांग के खालूँगा मांग के खईबो मसीद में सोईबो और रहने के लिए कि अफो जो कंसेप्ट है सीय राम में सब जग जानी करो प्रणाम जौर जू ठानी तो यह जो सीता राम जीरि का कंसेप्ट है वह पूरे इस समाच को में तो यहां का हो यह कहीं इस तो अगर वह मेल मेंबर है तो Посामी जी मैं उनाप भगवान राम की छवी दिखती है और अ इसमें जातिया कहां से आई, इसमें रीजन कहां से आया, तो वो तो कहते पूरा जगत एक परिवार है, और जो वसिदय कुटुम्ब कम है, वो सब इसमें देखे प्रतिपादित होता है, और गोस्वामी जी के उद्देश्यों को समझे, और ये भी देखे कि उनका काल खंड क कि उसमें उनकी अपनी सरकार नहीं थी, उसमें मुगलों का शाशन था, तो वो सब पिरेट में गोस्वामी जी की ऐसी भावना थी, तो आपको उन भावनाओं को समझना चाहिए, और ये देश देखे बहुत ही विराठ है, इसके इतने वारियेशन से हैं, आप उत्तर से द प्रचिलित भाषाये थी यहां की छेतरी, सब का उन्होंने समावश किया, और उर्दू का भी खुब जम के उसमें प्रहुदू और आपका फार्सी शब्दों का खुब प्रहुद की अपने रामशरित महारस में, जैसे गरीब शब्द है, नेवाजू, और मसीत, ये सब ज अच्छा कहीं के लिए कुछ बैरियर नहीं था, ने हमको यह नहीं समय रहा है, ये विषय उठ कहां से रहा है, कि हनुमान चलिशा का प्रयोग, तो ये भेध है, तो ये आपके मन में कुछ विकार है, आप हनुमान जी से विंती करिए, ये विकार आपका नस्थ हो, ताकि आप प्रॉस्पेरिटी के देखिल, हम लोग आनन्द समय के लिए तो आये नहीं है, लेकिन जो भगवान ने अगर हमको भेजा आएक समय के लिए, तो परसपर प्रेम बढ़े, सब प्रगयती के रहा पर अग्रसर हों, और इस देश का नाम, इस देश को जैसे एक कहा गया कि विशोगुरू, तो विशोगुरू ऐसे नहीं है, इस देश के लोगों का हिरदय बड़ा विशाल है, तो आप अपना संकुचित हिरदय मत करिये, बड़े नेरो बाउंडरी में आप अपरेट मत करिये, और इस तरह से आप सेग्रियेशन अगर कर रहे हैं, तो हम नहीं स सुमझता है कि रामचरित मानस हम लोग के लिए सबसे बड़ा गंथ है, और काया कि वेध पुरान सब का उसमें उन्हों ने अंश डाल दिया गो सवमी जी ने, तो जिसको हम लोग यहां तो जैसे कोई प्रावलम भी आती है, तो हम लोग रामायन पढ़ते हैं और रामचरि लेकिन यह नहीं माया है, भगवान राम हमारे हैं परब्रम परमिश्वर माने गए हैं, और उनका एक और रामचरित मानस का हम आपको बता जरहे हैं, कि मम माया संभो संसारा, जीव चराचर विविद प्रकारा, सब मम प्रियत, सब मम उपजाये, इन में अधिक मनुझ सब के उत्पत्ती का कारण मैं हूँ, तो अब बताइए, उसमें जानवर भी हैं, आदमी भी हैं, और आदमी में कोई जाती और पंथ नहीं बताये गया है, तो वो जो भी है, वो हमारा क्रियेशन है, लेकिन इसमें मैं जो ये मानो जीव है, इसको मैं सबसे अधिक इसलिए मानता हूँ, इसको हमने दो फैकल्टी दी है, एक सोचने के लिए, इंटलेक्ट का वो दिया है, और एक क्रेम करने के लिए हिर्दे दिया है, तो हम ये मान के चलते हैं, कि हमारा जो ये माया है, उसका वो रेश्पेट करेंगे, और सारे इंडविज्वल्स को अपने ग्रे किसी को दुखी नहीं करना चाहिए, इसलिए अगर आप सच में अगर राम उपासक हैं, तो आप भगवान के माया का रेस्पेक्ट करेंगे, सब के भावनाओं का आदर करेंगे, तो हम नहीं समझती कि हनमान चलिशा का प्रयोग ये जो भी हो रहा है, ऐसे होना चाहिए, औ हनमान चलिशा का तो हम ये प्रयोग हम देखते हैं, कि अगर आप कोई बड़ा पाठ या इस तरह का जब अनुस्थान नहीं कर सकते हैं, तो हमारे हाँ ये भी कहा गया है, कि हनमान चलिशा सुलाइए, और जो फल आपको चाहिए हो आप ले सकते हैं, तो आज का जो क्राइ क्रिशेशन का जो पीरेट चल रहा है, तो ये सब जो कठिनाई है, तो हम तो कहेंगे हनमान चलिशा बलकि आप हनमान जी को सुनाइए, और सुनाइए और सोचिए कि हमारे सारे इंडिविज्वल इसी तरह उनकी मनो कामना पूरी हो, सब सुखी प्रसंद रहें, और एक समा क्रिटी हो.